तो मैं आपको बताने वाला था कि 34ग से हम कैसे कैसे एक्सर congregation कर सकते हैं तो पहला exercise जो हम डोग करेंगी यह stretching exercise करेंगे जैसे 15 तो भास करेंगे कि काप muscles को stretch करना है काप muscles को भूरा पंजा को ऊपर करना है तो फेर इसको नीचे भी करें कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं और किसी स्टेज में आप कर सकते हैं और आप बहुत एड़ादा स्टेज में भी एक्सराइब कर सकते हैं लेकिन थेरा वेंड का में इस ट्रेंदिक एक्सराइब कर सकते हैं लेकिन एक्सराइब का में इस ट्रेंदिक एक्सराइब कर गुटनी के हर मस्ल्स को मजबूत कर सकते हैं बाटे बाटे भी कुछ-कुछ एक्सरसाइज आप कर सकते हैं जिसमें किसी की जरूरत नहीं है किसी एसिस्टेंस की जरूरत नहीं है आपको दी कर सकते हैं इसे गुटना को मोड़ना, सिधा करना इससे आपकी मांस्पेशिया, खास करके, वाडिसेट और हैंस्पेशिंग्स दोनों मजबूत होंगी, तो जोड़ नहीं करना है, शुरू में स्लोग और रेगुलर का ज्यादा इंपॉर्टेंस है, ये पार आपकी मांस्पेशिया मजबूत हो जाएंगी, तो आप जादा भी कर सकते हैं, जिसमें किसी आरुनी की कोई ये नहीं है, और आपकी वाली एक लिए एक्सराइज करते हैं, तो आपकी भुटने देरे पहुग मजबूत हो जाएंगे, तो आपकी भुटने पहुग मजबूत हो जाएंगे, इस बात का मैं दावा करता हूँ, तो उसे भी आप आगे ज़नुर देखीं, तो जिसे कालावला हमने बनाया है कि कालावला जो हम अहे रता है उसका बहुत ज़्यादा रहता है, यह थोड़ा सब कम्योड है, तो मैं तो मैं तो उतना मजबूत भी नहीं हूं, मैं तो दॉक्तर हूं, आपको सीखाने के लिए ज़्यादा बता र इसको मजबूत करने के लिए आप कर सकते हैं, तो मैं इसको आगे ले जाओंगा, और एक आदमी से किसी से हेल्प लेना है, इसको आगे लेना है, देखे इस पर जोड़ पढ़डा है, एंकल ऊपर रखेंगे, तो बता रहे हैं हमारे फिजियो इतले पर साथ कि एंकल ऊपर रखेंगे, तो और भी बेनफिट होता है, तो इसी तरह से आप यह करीब, जितना आराम से होता है आप से करीब, ठीक है ना, जैसे जैसे तो यह तो क्वाडिसप्स के लिए हो गया, उसी तरह आप हैंस्रिंग्स के लिए भी कर सकते हैं, हैंस्रिंग्स के लिए कैसे करेंग वाइसा है थोड़ दे पीछे लेके जाना है और हम लोग 6 सेकेंड का बात होते हैं प्रायर को है खीजिए इसको अन्दर की मांस्पेशिया इससे मजबूत होगी खीजना है खीज के थोड़े रखना है खीज के रखना है आपकी मजबूत हो जाएगी तो आप ऐसे भी पकड़के रख सकते हैं तो यह मांस्पेशिया मजबूत हो ड़ए है 8 o Consulted. Kalis, 2025, já5100 से अभी बाहर करने वाला है पकड़के पकड़के आप 6 सेकंड तक रखना है इसको लेके आना है फिर बाहर ले जाना है तो इससे यह मांघ्रेशिया मजबूत होंगी और तेरावेंट आप देख रहे होगी के वाद तेरावेंट के मदल से आप पूरा मस्ल्स को एस्टेंदन कर सकते हैं मजबूत कर सकते हैं थैंक यू अनवर जी वर ताइंड हैंट और एक ऐसा चीज है जो आप बैंड रखते हैं और इससे आप अपने उच्रव के स्टेज में अगर आप एक्सरसाइब करना चाते हैं आप उच्णे को मजूत करना चाते हैं तो इस बैंड जरूर करें लीए हैं और इसको शुरू में आप इस्ट्रेचिंग के लिए यूज करें लिगने इक बार आपको confidence आने लगे को strengthening के लिए इसको यूज कर सकते हैं और यह चीज करने के लिए आपको किसी मांगे के जो तरफिस के पास नहीं जाना है किसी के क्लिनिक में जाना है घर बेभाइच के मेरी वीडियो देखे के आप इसको और अपने वुटे को मजबुद कर सकते हैं को रखें उसकी किताब फ्री कॉंपी हम आपको भेजने वाले हैं थैंक यू थिंग हल्दी बी हल्दी